एक बार अगर आपने इस बात को समझ लिया ना कि अपने शोरूम पर, अपनी शॉप पर कस्टमर का footfall कैसे बढ़ाना है, तो बाय गॉड मज़ा आ जाएगा। इतने ग्राहक आएंगे कि आप संभाल नहीं पाएंगे, पैसे की बारिश हो जाएगी। इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं। दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है Dr. Amit Maheshwari, मैं सी एंड फाउंडर डायरेक्टर हूँ मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। और आप लोग जानते हैं हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है, हम लोग एक्सपोर्ट भी करते हैं और आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी और डीलरशिप शोरूम है। अब प्रश्न ये उठता है कि सर आपने इतने सारे शोरूम तो बना लिए, वहाँ पर footfall कैसे बढ़ाते हैं और अपने शोरूम की रिटेल सेल कैसे बढ़ाते हैं? आज इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहला जो कंसेप्ट है वो क्या है, फॉलो अ थीम। आपको अपनी शॉप का, अपने आउटलेट का ना एक थीम डिजाइन करना है। अब ये थीम क्या काम करता है ये समझना बहुत जरूरी है। दोस्तों क्या होता है कि एक कस्टमर जब एक शॉप पर जाता है ना और एक जैसी थीम देखता है तो उसके माइंड में एक ब्रांड इमेज क्रिएट हो जाती है। आप देखिए आज बहुत सारे जो ब्रांड्स हैं वो एक सिमिलर कलर का इस्तेमाल करते हैं। जैसे आप एयरटेल देखिए तो रेड एंड वाइट का कॉम्बिनेशन है, जियो में देखिए वाइट एंड ब्लू का कॉम्बिनेशन है, आईसीआईसीआई बैंक, डोमिनोज, हज़ारों ऐसे एग्जाम्पल हैं जहां पर आपको एक बहुत बढ़िया थीम मिलती है ताकि एक ब्रांड की इमेज क्रिएट हो जाए। साथ में सेम इंटीरियर होता है जिसकी वजह से कस्टमर को ना बड़ा जॉय फील होता है। वो किसी भी यूनिट में जाए उसको लगता ही नहीं कि मैं किसी नई यूनिट में आया हूँ। जैसे कि एग्जाम्पल बताता हूँ, आप लोग जानते हैं मैं वर्कआउट करने के लिए जिम जाता हूँ। मैं कल्ट की किसी भी ब्रांच में जाता हूँ, मुझे ऐसा फील होता है कि यार तो सेम जिम है। क्यों? क्योंकि पूरा अंदर का interior, atmosphere, colour combination, machineries, equipment सब कुछ सेम है। तो कस्टमर को बहुत ईजी हो जाता है, तो कस्टमर के माइंड में गुड इंप्रेशन जाता है और जब आपके क्लाइंट के मन में गुड इंप्रेशन जाता है तो आपके ब्रांड की वैल्यू और बढ़ जाती है। दूसरा जो इसका इंपैक्ट होता है वो एक विजुअल इंपैक्ट होता है और विजुअल इंपैक्ट क्या कहता है, आपके ब्रांड की एक स्टोरी क्रिएट हो जाती है। मतलब जब भी आंख बंद करके आपके ब्रांड के बारे में सोचता है ना, उसको वही थीम, वही कलर कॉम्बिनेशन और वही एटमोसफेयर दिखाई देता है, बहुत ज़्यादा फैमिलियर हो जाता है। दूसरा, कस्टमर चीज़ों को देखने के लिए, चेक करने के लिए और फील करने के लिए बहुत कंफर्टेबल महसूस करता है। उसको ऐसा लगता ही नहीं कि मैं किसी दूसरी यूनिट पर आया हूँ। इसका बेनिफिट ये रहता है कि जब कस्टमर को बहुत ईजी फील होता है तो वो आपसे ज़्यादा जुड़ा रहता है। इसी वजह से कस्टमर के माइंड में आपके ब्रांड का जो पोजीशनिंग है वो राइट हो जाता है, उसकी मेमोरी में वो स्टोर हो जाता है और आपका ब्रांड एक ट्रस्ट वर्दी ब्रांड बन जाता है। बात करते हैं अगली टेक्निक के बारे में। कस्टमर का अपने शोरूम पर, अपनी शॉप पर footfall बढ़ाने के लिए ना Cross Merchandising सबसे बढ़िया तरीका है। अब Cross Merchandising क्या होता है? मतलब आप जो प्रोडक्ट बेच रहे हैं उसका सिमिलर प्रोडक्ट या उससे बिल्कुल डिफरेंट प्रोडक्ट जब आप एक साथ रखते हैं तो कस्टमर नए ऑप्शंस को भी देखना पसंद करता है, जिसकी वजह से आपका footfall बढ़ता है। Footfall के साथ साथ आपका sales वॉल्यूम बढ़ता है। कस्टमर आया तो था एक चीज़ खरीदने के लिए, पर वो दूसरी चीज़ भी साथ लेकर जा रहा है। जैसे आप रेडीमेड गारमेंट स्टोर्स में देखेंगे तो वहाँ पर एक स्टैचू ने या एक डमी ने शर्ट पहनी हुई है, पैंट पहनी हुई है, साथ में शूज़ भी पहने हुए हैं, शूज़ के साथ में कैप लगाई हुई है, साथ में हाथ में एक हैंड बैग भी है। तो कस्टमर का माइंड रिकॉल करता है कि यार मुझे कपड़े तो चाहिए या ट्रैवलिंग के लिए एक बैग भी ले लेता हूँ, है ना। तो ये वो तरीके हैं जिससे आपके कस्टमर आपके डिफरेंट प्रोडक्ट को खरीदने के लिए तैयार हो जाते हैं। इस बात को मैं एक एग्जाम्पल के रूप में बता सकता हूँ। जैसे आप मोबाइल स्टोर में जाते हैं ना, तो मोबाइल स्टोर्स में क्या होता है कि एक जगह पर सारे मोबाइल डिस्प्ले हैं, साथ में वहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें और डिस्प्ले हैं, जैसे पेन ड्राइव भी वहाँ डिस्प्ले है, हार्ड डिस्क भी वहाँ पर डिस्प्ले है, हेडफोन भी वहाँ पर डिस्प्ले में है, ब्लूटूथ चार्जर भी वहाँ पर डिस्प्ले में है, इसके अलावा वहाँ पर बैटरीज भी डिस्प्ले में है। तो क्या होता है कि मल्टीपल प्रोडक्ट्स को जब डिस्प्ले करते हैं ना, तो मर्चेंडाइजिंग के माध्यम से आपका जो बिजनेस का sales वॉल्यूम है वो आसानी से बढ़ जाता है। अब कस्टमर आया तो था एक चीज़ खरीदने के लिए, पर आपने उसके माइंड में दूसरी चीज़ खरीदने की डिज़ायर पैदा कर दी जिसके बारे में वो सोच कर ही नहीं आया था। तो इसका बेनिफिट क्या होता है कि हमारा sales का वॉल्यूम बढ़ता है, sales वॉल्यूम बढ़ेगा तो प्रॉफिट बढ़ेगा, क्योंकि कस्टमर एक्विजिशन कॉस्ट बहुत ज़्यादा है और वो कस्टमर एक्विजिशन कॉस्ट हमारी कम हो जाती है उन प्रोडक्ट्स पर जिसको हमने मर्चेंडाइजिंग के थ्रू सेल कर दिया। पहले आपने देखा होगा कि ट्रेंड क्या था कि शॉप के अंदर वुडन का ट्रेडिशनल फिटेड फर्नीचर बना होता है, उसी में सारे प्रोडक्ट रखे होते हैं। और आज जो ट्रेंड चल रहा है ना, आप शोरूम्स में जाओ तो आपको बीच बीच में सोवेनियर स्टाइल में मिलेंगे, कहीं कोई रैक लगा हुआ है, कहीं कोई राउंड सर्कल लगा हुआ है, कहीं कोई हैंगिंग लगा हुआ है, जहां पर वो रेगुलर प्रोडक्ट को मूव करते रहते हैं और चेंज करते रहते हैं। अब मूवेबल डिस्प्ले और पोर्टेबल डिस्प्ले का एक बेनिफिट और होता है, आप ऑन ऑन एवरेज ये देख लेते हैं कि मेरे पूरे बिजनेस में किस प्रोडक्ट पर कितना मार्जिन है, आपको ये पता होता है, और कौन से प्रोडक्ट हाई सेलिंग प्रोडक्ट है, तो कौन से प्रोडक्ट का शोकेस कहाँ करना चाहिए, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर प्ले करता है कि आपको ऐसे प्रोडक्ट का जिसमें लेवल ऑफ मार्जिन अच्छा है, कस्टमर आसानी से खरीदने के लिए तैयार होता है, उनको ऐसी जगह पर मूव करना चाहिए जहां पर कस्टमर आसानी से उसको एक्सेस कर सके, उसको देख सके, ताकि उसके प्रति अट्रैक्ट होकर वो उसको खरीदने के लिए तैयार हो जाए। वो केवल तभी संभव है जब आपका डिस्प्ले मूवेबल होगा या पोर्टेबल होगा। अब इसके बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, जैसे एम एन एम के शोरूम में आप जाएंगे, चुनमुन स्टोर में जाएंगे, तो वहाँ आप क्या देखेंगे कि सारा का सारा cosmetic, artificial jewellery, electronic products इस तरह से प्लेस किए हुए हैं ताकि एक दूसरे को क्रॉस सेलिंग का बेनिफिट भी देते रहें और उनको पता है कि कौन सा ऐसा प्लेस है जहाँ पर लेडीज़ बहुत कंफर्टेबल हैं, वहाँ पर उन्होंने आर्टिफिशियल ज्वेलरी रख दी, आर्टिफिशियल ज्वेलरी के साथ में कॉस्मेटिक रख दिया, और जहाँ पर काउंटर ऑफ बिलिंग है वहाँ कुछ ऐसे प्रोडक्ट रख दिए जो ईजी टू सेल है और कस्टमर को लगता है अरे ये तो मुझे चाहिए ही चाहिए, ये तो मैं ले ही लेता हूँ, है ना। तो इलेक्ट्रॉनिक स्टोर्स में भी ऐसा होता है, गैजेट्स को इस तरह से प्लेस किया जाता है जो यूजेस के हिसाब से जब कोई व्यक्ति खरीदे तो उसको लगे यार साथ में एड ऑन ये और चीज़ है, इसको भी खरीद लूँगा तो मेरा जो गैजेट का यूज़ है वो अच्छे से हो जाएगा। जैसे आपने देखा कैमरा रखा हुआ है, आपने कैमरा बाय किया, साथ में देखा वहाँ पर ट्राईपॉड भी है, अरे यार ट्राईपॉड भी मुझे चाहिए, तो आपने ट्राईपॉड भी खरीद लिया। ट्राईपॉड आप खरीद ही रहे थे, आपने देखा कि यहाँ पर लेंस किट का एक बॉक्स बना हुआ है, उसमें अलग अलग तरह के लेंस रखे हैं, तो आपने कहा लेंस भी ले लेता हूँ। जब आपने लेंस खरीदा तो आपको पता होगा लेंस के कवर भी चाहिए, बैग भी चाहिए, तो उससे रिलेटेड जितनी चीज़ें आप वो खरीदना शुरू कर देते हैं, है ना। तो इसका मतलब है अगर सही तरीके से पोर्टेबल डिस्प्ले होगा तो आप ये आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि किस प्रोडक्ट की सेल कितनी है और किसकी सेल बढ़ाने के लिए मुझे कौन सा प्लेस यूज करना है। अब कस्टमर का footfall अपने स्टोर पर बढ़ाने के लिए और sales ज़्यादा करने के लिए आपको ज़रूरी है कि आप इस तरह से अपना डिस्प्ले बनाएं ताकि वो लोगों को एजुकेट कर सके। Use display to educate people. आप देखिए आजकल जो बड़े-बड़े ब्रांड्स हैं ना, वो अपने स्टोर को ऐसे डिज़ाइन कर रहे हैं कि जहां पर वो प्रोडक्ट रखा है उससे संबंधित सारी इंफॉर्मेशन वहीं मिल जाती है। प्रोडक्ट से संबंधित कैटलॉग, उससे संबंधित टैब लगा हुआ उसमें वीडियो, उसकी कंप्लीट डिटेलिंग कस्टमर वहाँ पर देखता है, फिजिकली प्रोडक्ट को टेस्ट भी करता है, जिसकी वजह से वो कस्टमर उस प्रोडक्ट को लेकर अवेयर हो जाता है, एजुकेट हो जाता है, और जिस प्रोडक्ट को लेकर कस्टमर कंफर्टेबल होता है, एजुकेट होता है, उसको खरीदने की संभावनाएं ज़्यादा बढ़ जाती हैं। साथ ही साथ इसका एक दूसरा बेनिफिट ये होता है कि कॉस्ट ऑफ sales स्टाफ है ना, वो कम हो जाती है। ज़्यादातर क्या होता है, एक प्रोडक्ट का डेमोन्स्ट्रेशन करने के लिए वहाँ एक sales स्टाफ रखा जाता है जो क्लाइंट को प्रोडक्ट के बारे में बताए, उसके फीचर्स बताए, उसकी इंपॉर्टेंस बताए, उसके यूजेस बताए। लेकिन जब वहाँ पर सब चीज़ डिजिटली आपने दी होती है, टैब के माध्यम से हर चीज़ आप एक्सपीरियंस कर सकते हैं, तो कस्टमर अपने आप को स्मार्ट भी महसूस करता है, साथ में उसका कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है और प्रोडक्ट के प्रति उसका अट्रैक्शन और बढ़ जाता है। आपको बेनिफिट क्या होता है, एक तो आपका sales का वॉल्यूम बढ़ता है, साथ साथ आपकी कॉस्ट ऑफ ऑपरेशन घट जाती है, क्योंकि sales स्टाफ आपको ज़्यादा नहीं रखना पड़ता। अगर आप देखें, कोई भी पर्सन जब किसी जिम में एंटर करता है ना, तो जिम में एंटर करने के बाद वो किसी भी मशीन या इक्विपमेंट के आसपास जाता है तो वहाँ पर एक मैनुअल लगा हुआ होता है कि इस मशीन को कैसे यूज़ करना है, ये कौन से बॉडी पार्ट के लिए है, इसका क्या बेनिफिट होगा, कितने सेट करने हैं, कितने रिपीटेशन करने हैं और क्या सावधानी बरतनी है। तो हमने कस्टमर को एजुकेट कर दिया, बार बार जिम कोच को उसको बताना नहीं पड़ता। ये बेनिफिट अगर हम हमारे कस्टमर को देते हैं तो आसानी से footfall तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, sales का वॉल्यूम भी बढ़ेगा। अब कस्टमर का footfall बढ़ाने के लिए जो अगली टेक्निक मैं आपको बताने वाला हूँ, वो टेक्निक भी बड़ी मज़ेदार है और वो टेक्निक जो है वो टेक्नोलॉजी से जुड़ी हुई है। अगर आप अपने शॉप को, अपने आउटलेट को एक टेक्नोलॉजी से जोड़ देते हैं ना, तो कस्टमर का जो फील एंड एक्सपीरियंस है वो बिल्कुल डिफरेंट हो जाता है। आपको कोई कोल्ड ड्रिंक लेनी है, आपको चिप्स लेने हैं, आपको कुरकुरे लेना है, आपको वाटर बॉटल लेनी है या कुछ भी लेना है, तो आप गए, आपने खुद देखा कि वेंडिंग मशीन है, टेक्नोलॉजी एनेबल्ड है, आपने वहाँ पर कार्ड लगाया, एंटर किया, प्रोडक्ट सेलेक्ट किया और बाय कर लिया। तो ये टेक्निकल एनहांसमेंट है। अगर टेक्नोलॉजी का इंप्लीमेंटेशन आप करते हैं तो बहुत आसान हो जाता है। आजकल ये एक्सपीरियंस ना बहुत सारी कंपनीज दे रही हैं। जैसे लेंस कार्ट की अगर मैं बात करूं तो आप लेंस कार्ट के स्टोर पर जाते हैं, अपना वहाँ पर स्क्रीन लगी हुई है, कैमरा फिटेड है, आप खड़े होते हैं और अलग अलग तरह के अलग अलग तरह के वहाँ पर लेंसेज के और फ्रेम्स के डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन है, कलर के डिफरेंट ऑप्शन है, आप स्वैप करते आते हैं और देख लेते हैं कि मेरे फेस पर कौन सा सूट करेगा। तो ये भी एक एडवांस टेक्नोलॉजी है। इसके अलावा आप डीकैथलॉन के स्टोर पर जाते हैं तो वहाँ आप देखो कि टेक्नोलॉजी को कितने बेहतर तरीके से लगाया गया है। वो टेक्निक क्या है कि आप कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हैं, जैसे उसको बकेट में डालते हैं वो ऑटो स्कैन हो जाता है और स्क्रीन पर आपको उसका एम आर पी आ जाता है या प्राइस आ जाता है या ऑफर प्राइस आ जाता है, जिसकी वजह से आप ये सिलेक्ट कर पाते हैं अपने मेंटली कि भाई मेरा बजट इतना है, मुझे कौन कौन से प्रोडक्ट खरीदने हैं। टोटल बिलिंग आपके पास आ जाती है। जैसे ही आप पेमेंट करते हैं तो बिल आपको रिसीव हो जाता है, आप आसानी से एग्जिट कर सकते हैं। टेक्नोलॉजी एनहांसमेंट का एक बेनिफिट आपको और होता है और वो है फाइनेंशियल बेनिफिट। अब ये फाइनेंशियल बेनिफिट क्या होता है? वो ऐसे होता है कि जब आप टेक्नोलॉजी ड्रिवन बिजनेस करते हैं ना, तो वहाँ पर नंबर ऑफ एम्प्लॉय आपको रखने नहीं पड़ते। एक बार टेक्नोलॉजी में पैसा लग गया, जो मंथली सैलरी एम्प्लॉय को दे रहे थे वो रखनी नहीं है, जिसकी वजह से लेस नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ में ज़्यादा काम आप कर पाते हैं और आपकी सेविंग बढ़ती जाती है। उसको आप मार्केटिंग में इन्वेस्ट कर सकते हैं sales के वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए। अब जो फीचर मैं आपको बताने वाला हूँ ना, वो आपने अपनी रियल लाइफ में जरूर देखा होगा।
या तो आपकी शादी हो गई है या होने वाली है। अगर शादी हो गई है तो तो आप घोड़ी पर ज़रूर चढ़े होंगे, और अगर बारात आपकी रात को गई होगी तो आपने देखा होगा चारों तरफ अंधेरा है और आपके इर्द गिर्द लाइटें जल रही हैं, दूल्हा घोड़ी पर बैठा हुआ अलग से चमक रहा है। लेकिन उसी शादी को अगर आप दिन में देखते हैं तो उसमें कोई यूनिकनेस नहीं लगती, क्योंकि चारों तरफ उजाला है, दूल्हा भी दिख रहा है, घोड़ी भी दिख रही है, आस पड़ोस की दुकानें भी दिख रही हैं, बोर्ड भी दिख रहा है, शटर भी दिख रहा है,
मजा नहीं आ रहा है।
तो वहां पर दूल्हे की अहमियत ना उतनी ज़्यादा निकल के नहीं आती है। इसके अलावा कभी आप अपनी फैमिली के साथ डिनर पर गए हैं तो आप देखेंगे कि वहाँ रेस्टोरेंट जो है ना उसमें लाइटिंग का ऐसा इंपैक्ट है कि आपको बिल्कुल डिफरेंट ऑरा फील होता है। आपको लगता है पहली बात तो आज मैं बहुत स्मार्ट लग रहा हूँ, दूसरा आप जब उस एटमॉस्फेयर में होते हैं ना तो आपको बिल्कुल यूनिकनेस लगती है। उनका फूड भी बहुत डिलीशियस लगता है, उसकी जो प्रेजेंटेशन है वो भी बहुत अच्छी लगती है। पता है क्यों? क्योंकि वहाँ पर है सबसे इंपॉर्टेंट लाइटिंग का इम्पैक्ट। अब किसी भी प्रोडक्ट को अगर हाईलाइट करना है ना तो वहाँ पर इस तरह की लाइट होनी चाहिए जो आपके प्रोडक्ट को हंड्रेड परसेंट फोकस करे, जिसकी वजह से कस्टमर का सीधा का सीधा फोकस जो है ना आपके प्रोडक्ट की तरफ जाए। आप देखिए जब हम लोग स्टेज पर बोलते हैं तो स्टेज पर चारों तरफ अंधेरा होता है, ऑडियंस के बीच में भी अंधेरा होता है, और जहां पर स्पीकर खड़ा होता है ना वहां पर एक लाइट होती है, जिसकी वजह से सबका फोकस स्पीकर की तरफ होता है। जिसका मतलब आप किसी भी चीज़ को आसानी से प्रभावित कर सकते हैं, किसी भी व्यक्ति को आसानी से प्रभावित कर सकते हैं। तो लाइट का इंपैक्ट शोरूम और आउटलेट्स पर भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आपको जो प्रोडक्ट शोकेस करना है, उसको हाईलाइट करना है, वहां पर डिफरेंट तरह की लाइट्स लगाएं ताकि कस्टमर का अट्रैक्शन उस प्रोडक्ट के प्रति बढ़ जाए, उसको लगे ये चीज़ तो मुझे चाहिए। तो ये वो तरीका है जिससे आप आसानी से किसी भी प्रोडक्ट को ना एक वैल्यू एडिशन दे सकते हैं। दोस्तों ह्यूमन टेंडेंसी पता क्या कहती है, वो एक जैसी चीज़ को बार बार देखना नहीं चाहता। अमूमन आप एक तरह के रेस्टोरेंट में बार बार नहीं जाते, बशर्ते कि आपको वहाँ का स्पेशलाइज कोई खाना है वो पसंद है। आपको हर बार लगता है अगर पार्टी करनी चलो किसी दूसरे रेस्टोरेंट में चलते हैं, वहाँ तो हम गए हुए हैं। ठीक यही बात बिजनेस पर भी लागू होती है। अगर आपका डिस्प्ले शोरूम है ना तो आपके डिस्प्ले के प्रोडक्ट को टाइम टू टाइम चेंज करते रहें, फ्रीक्वेंटली चेंज करें जितना फ्रीक्वेंटली पॉसिबल हो। इसका इंपैक्ट क्या होता है कि कस्टमर जब शॉप पर आता है ना और देखता है कि यार ये तो कुछ नया डिस्प्ले है, तो उसको खरीदने की इच्छा और ज़्यादा बढ़ जाती है। ये बात केवल शॉप के अंदर की नहीं है, शॉप के बाहर भी ऐसा होता है। आप देखिए बहुत सारे स्टोर जहाँ पर सामान बाहर रखा जाता है, बाहर डिस्प्ले किया जाता है, वो भी टाइम टू टाइम अगर अपना डिस्प्ले चेंज करते रहते हैं तो जो बाहर से निकलने वाला कस्टमर है वो भी सोचता है कुछ नया सामान आया है, कोई नई चीज़ आई है, जिसकी वजह से उसका footfall शॉप के प्रति, आपके शोरूम के प्रति बढ़ जाता है। और footfall बढ़ेगा तो sales का वॉल्यूम बढ़ेगा। और जब आप लगातार नया नया डिस्प्ले करते रहते हैं ना तो आप ट्रेंड सेटर भी बन जाते हैं कि यार ये डिस्प्ले पहले आपने डिज़ाइन किया, अब उसको फॉलो करते हुए दूसरे स्टोर कीपर, स्टोर ओनर या शोरूम ओनर आपको फॉलो करते हुए उसको चेंज कर रहे हैं, तो आप ट्रेंड सेटर भी बन जाते हैं। अब आपने अपनी शॉप में, अपने आउटलेट में कस्टमर का footfall तो बढ़ा लिया, लेकिन अगर आप ये टेक्निक नहीं अपनाएंगे तो sales का वॉल्यूम नहीं बढ़ेगा। sales के वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए ना कस्टमर का footfall बढ़ाना जितना इंपॉर्टेंट है, उससे कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो प्रोडक्ट आप कस्टमर को बेचना चाहते हैं वो कस्टमर की रीच में हो, मतलब शेल्फ इजी टू रीच हो, जहां पर customers प्रोडक्ट को खरीद सके। अभी इजी टू रीच स्पेस कौन सा होता है कि आपके आई लेवल पर जो प्रोडक्ट हैं वो डिस्प्ले हो। कहते हैं ना eye level is a buy level. अगर आई लेवल पर प्रोडक्ट रखा है तो वो बाई लेवल पर रखा है। कहा ना आपने देसी भाषा में भी सुना होगा, जो दिखता है वही बिकता है, जो दिखता है वही बिकता है। इसका फार्मूला ना सबसे बेहतर तरीके से आपको मिलेगा विशाल मेगा मार्ट में, relience store में, डी मार्ट में, और भी ऐसे बहुत सारे स्टोर हैं, मेटास लाइफस्टाइल में। हमने भी हमारे सारे प्रोडक्ट ऐसे डिस्प्ले किए हैं कि कस्टमर जब एंटर करे तो जो जो प्रोडक्ट हम कस्टमर को देना चाहते हैं ठीक उसकी विजिबिलिटी में ठीक सामने उसके होता है। So that's means easy to see, easy to reach और easy to reach to easy to buy. दोस्तों अगर आप इस video को ध्यान से देख रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आप व्यापार के बारे में समझना चाहते हैं और आपके सर्कल के लोग भी बिजनेस में होंगे, और जब आप उनके साथ video को शेयर करते हैं तो उनको भी ये पता लगता है कि ये जो बंदा है ना, ये इंटरनेट पे टाइम खराब नहीं कर रहा, ये वैल्यूएबल कंटेंट को देख रहा है। तो अपनी वैल्यू बढ़ाने के लिए भी आप इस video को शेयर कर सकते हैं। दूसरा, जब आप उनके साथ शेयर करेंगे तो उनको भी ये महसूस होगा कि यार ये बड़ा हेल्पफुल पर्सन है, कोई भी वैल्यूएबल जानकारी आती है ये वो भेज देता है। वरना आज के टाइम पर तो लोग सुबह से लेकर सौ सौ दो दो सौ मैसेज भेज देते हैं और जिसको भेजा है वो उसको उठाकर देखता भी नहीं है। साथ में ये और कहता है भाई बेवकूफ़ ने पता नहीं क्या रोज़ सुबह सुबह गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग भेजता रहता है और आपके मैसेज को वो इग्नोर कर देता है। तो आपका मैसेज इग्नोर ना हो, उसके लिए ज़रूरी है कि आप केवल वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन शेयर करें। आपको लगता है वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन है तो please do share with your friends, relatives, so that we can grow together. अगली पांच टेक्निक्स मैं आपको तभी बताने वाला हूं जब आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ये बताएंगे कि sir please tell five more techniques जिससे मैंने अपने बिजनेस को बढ़ाया, मेरे सर्कल में लोगों ने बिजनेस को बढ़ाया और जिन लोगों को मैंने कंसल्ट किया उन्होंने अपने बिजनेस को बढ़ाया। अगर आप भी ऐसा करना चाहते हैं तो अभी कमेंट बॉक्स में लिखें। और आप लोग वीडियोस देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो मेरा रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। ऐसा ना हो कि आपका कॉम्पिटिटर आपसे पहले चीज़ों को देखकर समझकर अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट कर दे। कोई भी इंफॉर्मेटिव video मिस ना हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें यार, ये मेरा रिक्वेस्ट है आपसे। और लाइक का बटन भी दबा देना, अगर लाइक आप दबाते हैं तो हमें मिलता है मोटिवेशन, और जब हमें मोटिवेशन मिलता है तो मल्टीप्लाई करके हम आपको देते हैं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।